नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि पेपसिया डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है PepsiA D Capsule को कैसे लेना चाहिए और PepsiA D Capsule की वज़र से क्या side effects हो सकते हैं? PepsiA D Capsule पेट में उत्पन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है PepsiA D Capsule का उत्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर PepsiA D Capsule का उत्योग किया जाता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उत्योग की जाने वाली दवाओं की वजह से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर पेपसिया D Capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर अंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए अंटिबायोटिक दवाओं की वजह से ये साइड इफेक्स ना हो इसलिए आपका डॉक्तर पेप्सिया डी कैप्सूल को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा पेप्सिया डी कैप्सूल का उप्योग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है पेपसिया डी एक ब्रैंड नेम है पेपसिया डी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है पेपसिया डी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन रैबिपराजोल और डोमपेरिडोर होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि पेपसिया डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में पेपसिया डी कैपसूल की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Pepsia D Capsule की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मासपेसियों या जोरों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा Pepsia D Capsule की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं. लंबे समय तक Pepsia D Capsule का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक Pepsia D Capsule को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B 12, कैल्शियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं. इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना Pepsia D Capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार Pepsia D Capsule को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. आस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर व अंदर से खोक्री हो जाती है. Pepsia D Capsule की वज़े से आस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब Pepsia D Capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Pepsia D Capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए, ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए, और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की Pepsia D Capsule को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है, 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व् Pepsia D Capsule की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको Pepsia D Capsule को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या Pregnant महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं Pepsia D Capsule को ले सकती है या नहीं, वैसे Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Pepsia D Capsule का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है, लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर Pregnant महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Pepsia D Capsule को लेने की सला दे सकता है इसलिए डॉक्टर की सला के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को पेपसिया डी कैपसूल को नहीं लेना चाहिए